नमस्कार, आज पंजाब के मुख्य मंत्री सरदार भगवंत मान जी ने अपने हेल्थ मिनिस्टर को बर्खास्त कर दिया, उसके खिलाफ केस दर्ज करके उन्हें गिरफतार किया जा रहा है, किसी को इस भ्रष्टाचार का पता नहीं था, ना मीडिया को पता था, ना विपक् सकते थे, अब तक तो ऐसे ही होता था, मान साब चाहते मामले को दबा सकते थे, उन्होंने ऐसा नहीं किया, उन्होंने खुद बखुद अपने मंत्री के खिलाफ एक्शन लिया, भगवंत हमें आपके उपर गर्व है, पूरे पंजाब को आपके उपर गर्व है, पूरे द दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी, तब मैंने भी अपने फूर्ड मिनेस्टर के खिलाफ ऐसे एक्शन लिया था, उसके भृष्टाचार के सबूत मेरे पास आये थे, तब भी किसी को नहीं पता था, मैंने खुद बखुद उसके खिलाफ एक्शन लिया था, आम अदमी कटर इमानदार पार्टी है, कटर इमानदार मतलब अगर हमारा अपना भी कोई चोरी करेगा, उसे छोड़ेंगे नहीं, उसे बक्षेंगे नहीं, अभी तक देखा गया कि सारी पार्टियों में आपस में सेटिंग होती थी, अपनों को पकड़ना तो दूर, ये एक दूसर के नेताओं के खिलाफ भी एक्षन नहीं करते थे, पहली बार ऐसा हो रहा है कि कोई पार्टी अपने खुद के लोगों के ब्रश्टाचार के खिलाफ भी एक्षन ले रही है, मान साब के इस डिसीशन से लोग बहुत खुश हैं, बहुत बहुत खुश हैं, उन्हें यकीन हो रहा कि कोई सरकार इतनी इमानदार भी हो सकती है क्या, कई लोगों की आँखों में खुशी के आंसू हैं, और विपक्ष को समझ नहीं आ रहा कि क्या कहे, कैसे इसका विरूद करे, तो विपक्ष कहा रहा है, देखो देखो, सरकार बनने के दो महिने में इनके लोगों न भ्रशटाचार करना शुरू कर दिया, ये सारी पार्टियां भ्रशटाचार करती हैं, पहले दिन से ये लोगों को लूटना चालू कर देते हैं, रोज लूटते हैं, पर दुनिया के दुनिया के इतिहास में ये पहली बार, पहली सरकार है, जो पता लगते ही सक्स्त सक्ट ए वाला अपना ही क्यों ना हो करप्शन देश के साथ गद्दारी है भारत माता के साथ गद्दारी है कुछ भी बरदाश्ट कर लेंगे लेकिन भारत माता के साथ गद्दारी बरदाश्ट नहीं करेंगे गर्दन कट जाएगी लेकिन देश के साथ गद्दारी कबूल नहीं है न गजदारी करेंगे ना किसी को करने देंगे हैं बच्चपन से घर में माबाप ने इमांदारी के संस्कार दिए हैं इज事情 हमने किया है तक ये करने के लिए बहुत-बहुत हिम्मत चाहिए और यह हिम्मत हमें भगवान से मिलती है ऊपर वाले से मिलती आज पूरे देश में सिर्फ और सिर्फ एक ही पार्टी है जो कट्टर इमानदार सरकार दे सकती है कि कुछ लोग कहते हैं कि पार्टी और सरकार चलाने के लिए देखो जी थोड़ी तो करॉप्शन करनी पड़ती है थोड़ी तो गड़बड करनी पड़ती है आम आदमी पार प्रतकार बिना फ्रष्टाचार के इमानदारी से भी चल सकती है। भारत्य राजनीती बहुत खराब हो गई है। बहुत बहुत दूशित हो गई है। भारत्य राजनीती में आम आदमी पार्टी एक नई शुरुवात है। इमानदारी और देश भक्ति की शुरुआत, एक सुनेरा भारत बनाने की शुरुआत, भारत माता की जय, जय हिंद.